हाय एवरीवन, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाता हूं कि देखो कंटेनर जो ट्रक होता है वो कैसे कीचड़ में फंस जाता है। फिर ड्राइवर जोर लगाते हैं, जोर लगा लगा के नुकसान कर देते हैं। तो मैं ड्राइवर भाइयों से कहना चाहूँगा कि बिल्कुल भी जोर मत लगाएं गाड़ी को। और इसमें देखें, इस वीडियो में देखें क्या प्रोसेस है गाड़ी को निकालने का।
फुल चढ़ा, फुल चढ़ा दे, फुल बहुत ना, फुल चढ़ा।
फिर जो हल्ला हटा देगा पत्थर सा तो
रहने दे
पत्थर तो दिक्कत आई पत्थर दूसरी।
पत्थर पैर से चलना चढ़ से
फिर उछाल उस धड़धड़ाहट भी तो बनावे गाड़ी जब जो एक पे घट जाना।
उस्ताद, बिल्कुल आराम आराम से लियो।
हाँ फोन करो देना।
उस्ताद अब चढ़ जा, कर दे स्टार्ट गाड़ी। चढ़ा दो और चढ़ा दे।
चल ठीक, मिस कॉल आई पड़ी यार, मौके भी तो ना करो दे।
दूसरी साइड ना है जाए।
ना, एक साइड बहुत।
फिर एक टायर भर।
या पत्थर हटाना दे भेड़ तो हैं पत्थर हटा दे ताली में।
पत्थर खान दे,
पत्थर का हटाऊं?
पत्थर चढ़ से ना गाड़ी हटा लो वो से चल जाके धीरे धीरे।
हटा दो। ओट ओट बनेंगे।
इशारा से लियो जो रेस तेज मत दो। अभी तो अभी पटना का डर हो बढ़ जाए तो थोड़ा सा और चिपकर लगता ना।
हाँ चल जाएगी।
आदर सही हुआ फिर टायर वायर।
बैठ जा भाई, जब चढ़ जा।
आराम आराम से रोक ले
और चढ़वा जाएगा, और चढ़वा जाएगा, और चढ़वा,
जान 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 जान,
और रोक ले।
और चढ़ा बैठ जाए।
चढ़ा चढ़ा चढ़ा।
मैं कहना रे जैक या उठा दे टायर तू क्यों तुम चढ़ रो टायर।
उस्ताद 2 मिनट रुक जा, जैक और चढ़ान दे, स्टार्ट रहने दे। चढ़ा चढ़ा चढ़ा।
तो दोस्तों आपने ये वीडियो देखा और मैं सभी ड्राइवर भाइयों से जिनको नॉलेज नहीं है, जो जानकारी नहीं है, जिनको पता नहीं है, वो इस वीडियो को देखें और सीखें कि जब आपकी ट्रक कहीं पे कीचड़ में या कहीं गड्ढे में कहीं फंस जाती है तो गाड़ी पे जोर नहीं लगवाएं। क्या है कि जोर लगवाने से नुकसान हो जाता है, सापट भी टूट सकती है, क्लच प्लेट भी टूट सकती है। आपके टायर की तो जो टायर की घिसाई होती है वो तो एक ट्रिप में जितनी घिसाई नहीं होती जितनी कि उसको उस कीचड़ से निकालने में हो जाती है, क्योंकि टायर स्लब काटते हैं और उससे जो है उसकी घिसाई होती है, टायर की बहुत ज़्यादा घिसाई होती है और कट भी लग सकता है। घिसाई होने के साथ साथ टायर में कट भी लग सकता है। अपना और अपने मालिक का नुकसान होने से बचें। और जैसे कि मैंने आपको दिखाया इस वीडियो में सारा प्रोसेस दिखाया है कि जब आपकी गाड़ी कहीं गड्ढे में या बरसात में कीचड़ में कहीं पे ऐसी जगह पे फंस जाती है कि वो स्लब काटती है और निकल नहीं रही, बिना क्रेन, जेसीबी, ट्रैक्टर को के बगैर ही गाड़ी को जो है निकाल सकते हैं आप। वो इस ट्रिक से आप अपनी गाड़ी के कमानी के ऊपर अपना एक जैक रखिए, अगर उसमें जगह बच रही है तो उसमें एक गुटका, लकड़ी का गुटका जो लगा दीजिए। बॉडी और कमानी के बीच में जैक होना चाहिए ताकि वो कमानी दब जाए। वो कमानी दबने से क्या होता है कि गाड़ी जो है वो 10 टायरी जो गाड़ी होती है, 10 टायर वाली जो कंटेनर होती है, ट्रक होता है, वो 6 टायर का हो जाता है, 6 टायर का बन जाता है। फिर आप उसको बिल्कुल आराम से, आसानी से कीचड़ से बाहर निकाल सकते हैं, बिल्कुल आराम से। आपका नुकसान भी नहीं होगा, ट्रक मालिक का नुकसान भी नहीं होगा और आपकी टेंशन भी नहीं रहेगी, टेंशन भी ख़त्म हो जाएगी और गाड़ी बिल्कुल सुरक्षित आसानी से किसी गड्ढे से, कितना भी गहरा गड्ढा हो, अगर गाड़ी स्लिप काट रही है तो गड्ढे से बाहर निकल जाएगी। उसके बाद अब आप अपने जैक को उसमें से हटा लीजिए। ये जो जैक है आप देखिए, जैक यहाँ पे लगाना पड़ता है, कमानी और बॉडी के बीच में जैक को लगा दीजिए। आपकी गाड़ी कभी भी जो है स्लिप नहीं काटेगी। स्लिप काटने से क्या होता है कि आपका जो टायर होता है, एक जो जोड़ी है वो भी 50,000, 51,000, 52,000 की आ रही है लगभग। तो टायर की घिसाई से भी बच सकते हैं और टायर में कट लगने से बच सकते हैं। गाड़ी की जो क्लच है वो भी फूक सकती है, उससे भी बच सकते हैं। सापट टूटने से बच सकते हैं। बहुत से नुकसानों से आप बच सकते हैं। बहुत से ड्राइवर जो नए ड्राइवर हैं जिनको पता नहीं है, वो गाड़ी कीचड़ में फंस गई है, जोर लगाते हैं, लगा लगा के क्लच को गर्म कर देते हैं। गर्म करके क्या है कि क्लच तो फूक जाती है, फिर उसमें भारी नुकसान हो जाता है। टायर में भी कट लगा लेते हैं जोर लगा लगा के। तो दोस्तों कभी भी जो है ऐसे जोर नहीं लगाने चाहिए। बिल्कुल गाड़ी को आराम से आसानी से निकालने के लिए आप कंटेनर के जो बीच का जोड़ा होता है, जो क्राउन होता है, वहाँ कमानी पे जैक लगाइए, बॉडी और कमानी के बीच में जैक लगाइए। आपकी गाड़ी का जो बीच का जोड़ा है उस पर प्रेशर पड़ जाएगा और वो जो गाड़ी जो है आसानी से निकल जाएगी। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलते हैं आपको किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त।